दोस्तो नमस्कार, रूस यहाँ पर भारत को अपना सबसे खतरनाक हाथियार देने के लिए रेडि हो गया है, जो कि रूस का सबसे सीक्रेट वैपन कहा जाता है, यह वैपन वो कोई भी देश को नहीं देता है, तो यहाँ पर यह बात जो सामने निकल के आई है, यह डील इंडिया और रसिया के बीच हो चुका है और यहां पर कोई भी मीडिया रिपोर्ट में इसकी कोई जानकारी नहीं है तो यहां पर जो डील हुआ है उसमें रूस कौन सा सबसे सीक्रेट वेपन देने जा रहा है तो इसी को पर बात करेंगे तो वीडियो को लाश तक जरूर व सब्मरीन है वो इंडिया को तीन की संख्या में दस साल के लिए लीज पर देने के लिए तयार हो गया है जो कि भारत के इंडिया नेवी के लिए बहुत ही जादा ताकतवर बना देगा इस तीन नुक्लियर पावर सब्मरीन आने के बाद जो कि अभी एक नुक्लियर पावर सब्मरीन बहुत ही जल्दी उसके 10 साल पोरे हो गए है और उसे रसिया वापस भेज दिया गया है तो यहाँ पर इंडियान नेवी के लिए बहुत ही चिंता जनक बात थी कि इंडियान नेवी के पास लगातार अपने सब्मरीन की क्वाइंटिटी घट रही है तेकिन यहाँ और उसी को ध्यान में रखते हुए छे सब्मरीन और लीज पर लिए गया है और छे सब्मरीन बनाया जाएंगे और तीन सब्मरीन लीज पर लिए गया है रसिया से तो तीन सब्मरीन जो लिए गया है वो निकलियर पावर्ट सब्मरीन होगे और जो छे सब्मरीन बनाया जा तो यहाँ पर हम दोग सब्मरीन के मामले में दोयार 25 से 30 तक बहुत ही ज़्यादा कैपेबल हो जाएंगे पूरी ही दुनिया में सबसे ज़्यादा नुक्लियर पावर सब्मरीन रखने वाला देश हो जाएंगे भारत क्योंकि अभी चाइना के पास भले ही 70 की संख्या में और उसी को ध्यान में रखते हैं यहाँ पर नुक्लियर पावर सब्मरीन इंडिया बहुत ही जल्दी और स्पीड में बनाने की बात कर रहा है क्योंकि सब्मरीन जो सिंपल सब्मरीन होते हैं जो जेनरेटर डीजल से चलने वाले सब्मरीन होते हैं वह सब्मरीन से करीब ती काम करने में सक्चम राते हैं तो यहाँ पर मेरे ख्यास आप लोग समझ गये होंगे वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करें मिलते नेक्स्ट वीडियो में जय भारत जय है